आज के वीडियो में जानेंगे सिंगल साइन ऑन के बारे में। सिंगल साइन ऑन होता क्या है? सिंगल साइन ऑन को शॉर्ट फॉर्म में SSO भी कहते हैं। SSO क्या होता है, SSO में रजिस्टर कैसे कर सकते हैं तथा साथ ही SSO ID को लॉगिन कैसे करते हैं। हमारे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाली वीडियो की जानकारी के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। अगर इस वीडियो को आप फेसबुक पे देख रहे हो तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गूगल सर्च इंजन के अंदर अपन टाइप करेंगे SSO, इंटर कर देंगे। नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे देखिए ऊपर ही ऊपर पहला ऑप्शन है राजस्थान single sign on government of Rajasthan, इसके ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। राजस्थान सिंगल साइन ऑन का डेस्क डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। ये अपना SSO का डैशबोर्ड ओपन हो गया है। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कि SSO होता क्या है, SSO ID होती क्या है। SSO ID ऐसी जगह है जहां पर आप लगभग सभी सरकारी विभाग के काम ऑनलाइन कर सकते हो, वो भी एक ही जगह पर बिना आप ई मित्र की मदद से। राजस्थान सरकार द्वारा SSO की शुरुआत की गई है जो सिर्फ राजस्थान में ही है। SSO से आपके समय में भी बचत होगी और पैसे में भी। जैसे अपन राजस्थान पुलिस या फिर पटवारी के फॉर्म वगैरह लगाने हो तब अपन SSO की ज़रूरत ज़रूरत होती है। लगभग राजस्थान के सभी गवर्नमेंट कार्य SSO के द्वारा अपन कर सकते हैं। ये तो थी SSO की जानकारी। अब अपन SSO के अंदर रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं वो जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए लॉगिन लिखा हुआ है। लॉगिन तो ये तब काम में आता है जब आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, पहले से आईडी बनाई हुई है, उसके बाद आपके पास SSO ID या यूज़र नेम पासवर्ड होते हैं। अपने पास ना तो यूज़र नेम आईडी है ना इसके पासवर्ड है, तो अपने को सबसे पहले इसको रजिस्ट्रेशन करना है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए अपन अगले वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ये खुल गई है। यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन है। पहला है सिटीजन का, दूसरा है उद्योग, तीसरा है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए। SSO ID किसके लिए आप बना रहे हो, जो बना रहा है वो क्या है, सिविल सिटीजन है या फिर कोई खुद का बिजनेस है या फिर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। इन सभी का अलग अलग होता है, अलग अलग इनमें डिफरेंस होता है। तब अपन अपन सिटीजन के ऊपर क्लिक कर देते हैं।
सिटीजन का बनाना है। नीचे आते हैं आप, इन दोनों में से किस ऑप्शन के ज़रिए आप SSO ID बना सकते हो। या तो आप JAN AADHAR CARD के ज़रिए SSO ID बना सकते हो या फिर भामाशाह के। ये सिर्फ राजस्थान के रेजिडेंट्स हैं जो राजस्थान में रह रहे हो। राजस्थान से बाहर वाले बनाना चाहें तो फेसबुक या गूगल से बना सकते हैं। अपन जो JAN AADHAR CARD, जो पहले भामाशाह कार्ड था, उसको बदल के JAN AADHAR CARD कर दिया गया है। तो अपन JAN AADHAR CARD के जरिए अपन SSO ID बना लेते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि JAN AADHAR CARD नंबर डालें, तो अपन JAN AADHAR CARD ID number डाल देते हैं। JAN AADHAR CARD ID डालने के बाद अपन नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, JAN AADHAR CARD ID के अंदर या फिर आपके परिवार के अंदर जितने भी मेंबर हैं उनकी लिस्ट बन जाती है। आपसे इसके बाद पूछा जाएगा कि इनमें से किस की SSO ID आप बना रहे हो। तो अपन जिसकी बनाना चाहते हैं उसको उसके आगे नाम के आगे टिक कर देते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद सेंड ओटीपी, ध्यान रखिए ओटीपी उसी नंबर पे आएगी, आपने JAN AADHAR CARD के अंदर नंबर ऐड कर रखे हैं। तो मैं सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ओटीपी आ गई है, ये ओटीपी मैं इसके अंदर डाल देता हूँ 87205। ध्यान रखें ये ओटीपी जो हेड है, मुखिया है, उस नंबर पे आए नहीं आएगी, ये ओटीपी उन नंबर पे आएगी जो हमने मेंबर अपने फॉर्म में डाले हैं, न कि मुखिया के नंबर पे आएंगे। ठीक है, तो अपन वेरीफाई कर लेते हैं, वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देते हैं। अब आपसे पूछा जाएगा डिजिटल आइडेंटिफाई SSO ID, आप यहाँ से अपन किस नाम से आप आपकी यूज़र आईडी बनाना चाहते हो वो नाम लिख देंगे। बाय डिफ़ॉल्ट पहले से भी लिखा हुआ मिलेगा, अगर आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हो तो आप आगे कुछ लिख सकते हो या फिर कुछ भी चेंज कर सकते हो। अगर आप नहीं चेंज करना चाहते हो तो आगे यस का टिक है उसके ऊपर अपन क्लिक कर देते हैं। अब देखिए यहाँ से आपसे पूछा जाएगा, नीचे रेड अक्षर में अंडर नोटिस आया है, SSO ID user name is not available, please choose a different SSO ID। तो ये SSO ID इस नाम से SSO ID पहले से बनी हुई है, तो मैं इसके आगे कुछ संख्या है कुछ चेंज कर लेता हूँ।
और अब की बार चेक कर दे, चेक कर लेते हैं इस नाम से पहले से बनी हुई है नहीं बनी। इस नाम से पहले से अपनी यूज़र आईडी नहीं बनी हुई है। इसके बाद नीचे पासवर्ड पूछा रहा है। अब मैं इसके अंदर पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड डाल दिए, कंफर्म पासवर्ड के ऊपर आते हैं। कंफर्म पासवर्ड के अंदर वही पासवर्ड डालने हैं जो ऊपर वाले में आपने पासवर्ड डाले हैं। नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लेते हैं। यहाँ पे जो मोबाइल नंबर है जिस पे ओटीपी आए वो मोबाइल नंबर आप चेंज करना चाहते हो या फिर यही रखना चाहते हो, अपन चेंज, अपने को चेंज नहीं करना है। नीचे की तरफ आते हैं, सीधा रजिस्टर, रजिस्टर कर लेते हैं। अलर्ट का एक मैसेज आया है, registration successful SSO ID, नाम दे रखा है किस नाम से आपकी SSO ID है। उसके बाद is shortly remember to change this password at first login. इसके बाद अपने को इसको ओके कर लेना है। अब हम इसके अंदर यूज़र नेम आईडी डाल देते हैं। सबसे पहले अपन यूज़र नेम आईडी डाल देते हैं। अब जो अपने पासवर्ड डाला था वो पासवर्ड डाल देना है। अब इसके आगे कैप्चा डाल देना है। कैप्चा डाल देता हूं मैं four three six seven five eight and login के ऊपर क्लिक कर देते हैं। ये अपनी SSO ID login हो गई है। अब जैसे ही आप फर्स्ट टाइम लॉगिन करते हैं अपनी प्रोफाइल ओपन हो जाती है, जिसको अपने को एक बार अपडेट कर लेना है। अब देखिए पहला लिखा है first name, last name, display name, तो यहाँ पे एक बार फर्स्ट नेम डाल देता हूँ मैं। आगे देखिए लास्ट वाले कॉलम में डेट ऑफ बर्थ पहले से ऐड है, जेंडर ऐड है, मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर आप इसके अंदर ऐड करना हो तो अपन ऐड कर लेते हैं। मोबाइल नंबर ऐड हो गया है। अब इसके बाद सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देते हैं।
जो नंबर आपने डाले हैं उसके ऊपर ओटीपी चली जाएगी और इसके बाद अपन इसके अंदर ओटीपी डाल देते हैं। वैलिडेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देते हैं और ये जो मोबाइल नंबर डाले थे अपने मोबाइल नंबर ऐड हो गए। इसके बाद ईमेल ईमेल आईडी अगर आपके पास है तो आगे वाले पे पेंसिल के निशान पे टिक करके आप ऐड कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर है तो टेलीफोन नंबर ऐड कर सकते हैं। पोस्टल एड्रेस, अगर आप पोस्टल एड्रेस चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से चेंज कर सकते हो, नहीं जो आपके JAN AADHAR CARD में जो एड्रेस था वो एड्रेस अपने आप इसके अंदर ऐड हो जाएगा। पोस्टल कोड, सिटी, सिटी या डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, भामाशाह नंबर, यहाँ पे अपने आप भामाशाह नंबर आ जाएंगे। अगले वाले में JAN AADHAR, JAN AADHAR CARD आईडी आ जाएगी और अगले वाले में आधार कार्ड आईडी के नंबर आ जाएंगे। इसके बाद सारा अपडेट होने के बाद अपडेट के ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। ये अपनी जो प्रोफाइल थी अपडेट हो जाएगी। मैसेज आया है your SSO profile has been updated and okay के ऊपर क्लिक कर देते हैं अपन। ये कुछ SSO राजस्थान गवर्नमेंट की कुछ एक आईडीज़ हैं, वो ओपन हो जाती हैं। इनके ज़रिए आप जो ऐप दे रखी है अपने ज़रूरत के हिसाब से इनका यूज़ करके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक देखिए, यदि आपको दोबारा अब इस प्रोफाइल को ओपन करना हो, दोबारा कुछ चेंजेस करने हो, तो देखिए ऊपर लिखा हुआ है, देखिए प्रोफाइल, यहाँ पे आगे पेंसिल का निशान है, इसके ऊपर अपन क्लिक करेंगे, दोबारा वही प्रोफाइल आ जाएगी। ये देखिए दोबारा प्रोफाइल आ गई, इसमें कुछ चेंजेस वगैरह करने हो तो चेंज कर सकते हैं। अगर आपको अपनी फ़ोटो लगानी हो तो यहाँ पे चेंज फ़ोटो के ऊपर अपन क्लिक करके फ़ोटो भी लगा सकते हैं। अभी अपने थोड़ी देर पहले चेंज किया था, अपने को कोई चेंजेस नहीं करने, तो अपन इसके ऊपर कैंसिल के ऊपर क्लिक कर देते हैं। वापस पीछे आ जाते हैं। इसके अलावा अपन बिल पेमेंट करना हो किसी प्रकार का, बिजली का, पानी का या फिर किसी और चीज़ की सुविधा का अगर बिल पे करना हो तो वो भी यहाँ से कर सकते हैं। करेक्टर सर्टिफिकेट बनाना हो वो भी बना सकते हैं। इसके अलावा जैसे अपने को कोई ऐप नहीं मिल रही है तो अपन यहाँ से क्विक सर्च के ऊपर उस ऐप का नाम डालने के बाद भी अपन इसको सर्च कर सकते हैं। ये थी अपनी SSO ID। राजस्थान में जो रह रहे हैं, राजस्थान के जो नागरिक हैं, उन सभी को SSO ID उस, उन सभी के पास होनी चाहिए।
अब देखिए अपने को इस SSO ID को लॉग आउट करना है। लॉग आउट मीन्स बंद करना है इस SSO ID को। तो उसके लिए क्या करेंगे, राइट साइड में ऊपर की तरफ क्रॉस का निशान है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये अपनी आईडी लॉग आउट हो जाती है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी।